Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम बात करेंगे Staking की एंड Staking के क्या क्या बेनिफिट्स हैं उनके बारे में ही बात करेंगे। बात यह भी करेंगे कि आप लोग कैसे स्टेक कर सकते हो अपनी cryptocurrency एंड कैसे उसको फुल्ली यूटिलाइज कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले जाएंगे, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। आज की डेट में मार्केट जो है वो बहुत बोरिंग चल रही है। पिछले तीन चार महीने से अगर हम मार्केट को बहुत क्लोजली मॉनिटर करें, बीटीसी को मॉनिटर करें, ऑल्ट कॉइन्स को मॉनिटर करें, तो कुछ ज़्यादा खास मूवमेंट हमें नजर नहीं आ रहा। Everybody is waiting for that bull run to come. Everybody is looking forward कि नेक्स्ट bitcoin हाल्विंग कब होगी, which is around five hundred fourteen days from now, जो कि बहुत लंबा टाइम है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो इन cryptocurrency एंड अगर आपने अपने cryptocurrency जो है एक्सचेंजेस में रख रखे, इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल कि आप उनको स्टेक करके रखो। Staking से आपको एक पैसिव इनकम मिलती है, आपको एक एडिशनल बेनिफिट मिलता है by staking your cryptocurrency in the top exchanges. आज हम बात कर रहे हैं binance की। binance में कैसे आप स्टेक करके रख सकते हो अपने क्रिप्टोज एंड कैसे उनका आप यूटिलाइज कर सकते हो, फुल्ली यूटिलाइज कर सकते हो उन क्रिप्टोज का जो आपके एक्सचेंज में, आपके वॉलेट में पड़े हुए हैं। दो चीज़ें हैं। अगर आपने अपना पैसा जो है बैंक में डाल रखा है, एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको बता रहे हैं, अगर आपने अपना पैसा बैंक में डाल रखा है और उसमें कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो पैसे ग्रो कैसे होंगे? या तो आप उनकी एफडी करते हो या कुछ स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो या शेयर मार्केट्स में इन्वेस्ट करते हो and you earn more money than just keeping your money in the bank. वही हाल होता है crypto market में। cryptocurrencies अगर आपने परचेज कर रखी है, yes you trust those cryptocurrency जो आपने परचेज कर रखी है, वो टोकन्स में भरोसा है आपको जो आपने इन्वेस्ट कर रखा है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो ये ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उनको स्टेक करके रखो। अगर आप एक्सचेंजेस में ही रख रहे हो, it is a completely different thing. अगर आप अपने क्रिप्टोज को वॉलेट्स में रख रहे हो तो वो दूसरी चीज़ है, बट अगर आपने एक्सचेंजेस में ही रख रखे तो आप उनको स्टेक करके चलो, आपको अच्छा खासा बेनिफिट मिलेगा। नाउ द क्वेश्चन कम्स कि हमने क्यों स्टेक करना चाहिए, क्या क्या चीज़ें होती हैं Staking से, कौन कौन से टाइप की Staking होती है एंड कहाँ पे हम स्टेक करें, कहाँ पे हम स्टेक करें, जहाँ पे क्वेश्चन आता है तो यस, binance का नाम सब लोग लेते हैं। Binance which is the world number one exchange, वहां पे अगर आप स्टेक करते हो अपने cryptocurrency, थो, थोड़ा रिलायबल एक्सचेंज है वो। एक्सचेंजेस आज की डेट में मैं पर्सनली जो है बहुत कम यूज़ कर रहा हूँ। आप लोगों ने देखा होगा पिछले चार पाँच महीने में कुछ ऐसे खास एक्सचेंजेस नहीं हैं जिनके बारे में हमने आपको बताया, बट यस binance चूंकि वो नंबर वन एक्सचेंज है तो उसके बारे में हम आपको बताते रहते हैं। अदर देन दैट कुछ मेरे ऐसे क्रिप्टोज भी हैं जो मैंने हार्ड वॉलेट में शिफ्ट कर दिया है एंड वहाँ पे मैं उनको स्टोर करके रखता हूँ बिकॉज मैं उनको होल्ड करके चल रहा हूँ फॉर अ लॉन्ग टर्म। मैं ये नहीं चाहता मेरे cryptocurrencies गायब हो जाए फ्रॉम माई एक्सचेंज, मैं ये नहीं चाहता मेरे crypto जो है वो हैक हो जाए।
So to be safe and secure मैं उनको होल्ड करके रखता हूँ अपने वॉलेट में, जो कि मैंने लेजर लेनो एस परचेज कर रखा है। उसके बारे में भी आपको हम बताएंगे कि कैसे वो हार्ड वॉलेट आप यूज कर सकते हो, कैसे आप ट्रांसफर कर सकते हो cryptos in your hard wallet, उसके बारे में भी अलग से एक वीडियो बनाएंगे। But if you are holding your crypto in the exchanges, it is very important कि आप उनको स्टेक करके रख लो। एज इट इज आपने बाय करके स्पॉट वॉलेट में होल्ड करके चल रहे हो एक्सचेंजेस में crypto, तो उससे बेटर है स्पॉट वॉलेट से आप उनको Staking में आप शिफ्ट कर लो। अब कैसे करते हैं Staking उसके बारे में बात करते हैं। चलते हैं binance में, सीखते हैं on both mobile phone and PC कि कैसे आप स्टेक कर सकते हो अपने क्रिप्टोज एंड कितने रिटर्न्स हम लोगों को मिलते हैं एपीवाई। हम जहाँ पे बैठे हैं वहां पे हम ये भी जानते हैं कि नर्वस नवंबर जो है वो आने वाला है। वहां पे काफी ऐसे इवेंट्स हैं जो मार्केट को नीचे भी ले जा सकते हैं। People will get nervous, but उसी के साथ साथ अगर आपको भरोसा है crypto market में, if you are holding for long term, जैसे हम बार बार रिपीट कर रहे हैं, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उनको स्टेक कर लो। चलते हैं मोबाइल फोन में, पहले मोबाइल में सीख लेते हैं एप्लीकेशन के थ्रू कैसे आप स्टेक कर सकते हो, फिर चलेंगे पीसी में, पीसी के थ्रू सीखेंगे कि आप कैसे स्टेक कर सकते हो एंड क्या क्या बेनिफिट हमें वहां पे मिलते हैं। सो साइड में आप देख सकते हो हमने यहाँ पे ओपन कर दिया है binance की application and this application is available for both Android and iOS devices. अगर आप हमारा लिंक यूज करके binance में अकाउंट ओपन करते हो तो you get a cashback of six hundred dollars. वहां पे आप जब ट्रेड करते हो तो उसका बेनिफिट आपको नजर आएगा। बट हम बात करते हैं Staking की। Staking से क्या क्या चीजें हमें मिलती हैं, कितना परसेंट एपीवाई हमें मिलता है। सो, जैसे हम binance की एप्लीकेशन खोल देते हैं, ऊपर हमें मिलता है एक अर्न का टैब एंड अगर यहाँ पे आपको अर्न नहीं मिल रहा तो आप जैसे यहाँ पे मोर में क्लिक करते हो एंड थोड़ा सा आप यहाँ पे देखते हो रिकमेंडेड में, तो आपको यहाँ पे मिल जाता है अर्न का टैब। अर्न का टैब यहाँ पे आप देख सकते हो सारे ऑलमोस्ट सारे क्रिप्टोज यहाँ पे लिस्टेड होंगे। कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं जो आपको ये ऑफर नहीं देते हैं to stake your cryptos and वो बहुत ही मिनिमम क्रिप्टोज होते हैं। अगर यहाँ पे बात करें हम पोल्का डॉट की, पोल्का डॉट अभी हमारे पास पड़ा हुआ है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो अगर हम उसको फिक्स टर्म के लिए यहाँ पे स्टेक करते हैं तो we get APY of 20.98%, flexible करते हैं तो 2.61%। अब दोनों में डिफरेंस क्या है वो अंडरस्टैंड करना हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्लेक्सिबल इज कि आप कभी भी उनको स्टेक कर सकते हो एंड कभी भी आप उनको तोड़ सकते हो, आपको कोई भी पेनल्टी नहीं लगेगी। एंड यस, ये चीज भी है उसके साथ साथ कि फ्लेक्सिबल में आपको उतना परसेंट एपीवाई नहीं मिलता है। बट अगर हम बात करें फिक्स Staking की, फिक्स Staking आप कुछ एक मिनिमम अमाउंट ऑफ डेज के लिए आप वहां पे स्टेक करके रखते हो। तो जैसे हम यहाँ पे करें लॉक Staking, आप देख सकते हो यहाँ पे 120 डेज, 90 डेज, 60 डेज, 30 डेज का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है एंड आपको फ्लेक्सिबल ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है। एंड अलग अलग डेज में अलग अलग एपीवाई होते हैं, ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। यस, यहाँ पे एक पर्सनल कोटा होता है आपका, उतना ही आप स्टेक कर सकते हो। जैसे कि हम थोड़ा सा नीचे आए, यहाँ पे आप देख सकते हो अगर 120 डेज के लिए आप स्टेक करते हो पोल्का डॉट कॉम तो you get APY of 20.98% which is amazing. 90 days अगर आप करते हो एंड थोड़ा सा नीचे देखते हो you get APY of 17.29%, again 60 days, तो ये रिड्यूस होता रहेगा 12.79% अगर आप 30 डेज का स्टेक करते हो।
थोड़ा सा आप नीचे देखते हो 11.51%। अभी क्योंकि बाकी हमारे लिए अवेलेबल नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हो the product has either been sold out या हमने ऑलरेडी वहां पे सब्सक्राइब कर रखा है उसकी मैक्सिमम लिमिट। तो हम यहाँ पे करते हैं 30 डेज का। कुछ हमारे पास पोल्का डॉट पड़े हैं जो हम आपको बताते हैं कि हम लोग बार बार परचेज करे जा रहे हैं cryptocurrency at different levels. तो हमने पोल्का डॉट थोड़ा सा परचेज करके रख रखा था, 3 पोल्का डॉट्स यहाँ पे हैं, उसको हम स्टेक करके यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे हम करते हैं अग्री एंड यहाँ पे हम करते हैं confirm. So every day we are buying cryptocurrencies at different level ताकि हमारा डॉलर कॉस्ट एवरेज जो है वो नीचे आ जाए। And it is actually that simple. यहाँ पे आके आप बाकी के क्रिप्टोज भी यहाँ पे सर्च कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल काफी लोगों के पास शिबा इनु होगा आज की डेट में, तो अगर आप शिब यहाँ पे देखते हो तो शिब आपको लॉग में मिलता है 4.29% आपको देता है, जो कि आपको मिलता है इन 120 डेज एंड ये चेंज होता रहता है बार बार। So you will have to you know see कि आप कितने परसेंटेज आप लेना चाह रहे हो एपीवाई, कितना आपको मिल रहा है। फ्लेक्सिबल भी काफी लोग यहाँ पे बोलते हैं कि हमें फ्लेक्सिबल चाहिए। Now what happens when you break a fixed deposit, मतलब अगर आप लॉक्ड Staking करते हो तो उसमें क्या आपको नुकसान होता है। सो, आप फिक्स Staking अगर आपने कर रखी है तो ये काफी लोग सोचते हैं कि वो तो भाई फिक्स Staking हो गई, 120 डेज पहले से हमारे crypto जो है हमारे पास वापस नहीं आ पाएंगे, हम फंस जाएंगे अगर 120 डेज के बीच में बुल रन आ गया, क्योंकि crypto market अगेन सडनली ऊपर चली जाती है। उस सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे? So you can break your fix you know staking, वो आप कर सकते हो, बट उसमें एक ही पॉइंट है कि जितना भी इंटरेस्ट आपको मिला होता है वो वहां पे वापस ले लेते हैं, वो रिड्यूस हो जाता है। सो फॉर एग्जांपल अगर आपने you know let's say for example 10 polka dot आपने डाल रखे हैं, आपको 1 पोल्का डॉट मिल जाता है एज अ Staking रिवॉर्ड। तो जब आप अचानक उसको ब्रेक करते हो, फिक्स Staking को ब्रेक करते हो, तो आपके पास वापस 10 पोल्का डॉट ही मिलते हैं आपको, आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता उस सिनेरियो में। That is a simple thing which you know I can tell you. Flexible में दूसरा होता है, फ्लेक्सिबल में आप कभी भी इन्वेस्ट कर सकते हो, कभी भी आप निकाल सकते हो एंड आपके जो इंटरेस्ट मिला है वो आपको मिलता है। बट अगर आप लॉक Staking में ड्यूरेशन कंप्लीट होने के बाद जब अपने क्रिप्टोज वापस निकालोगे तो पूरा आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा एंड आपके जो ओरिजिनल क्रिप्टोज हैं वो भी आपको वापस मिल जाएंगे। So this is the benefit of staking. काफी लोग इसके यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं आज की डेट में, जहां पे मार्केट बहुत ज्यादा बोरिंग चल रही है, जहां पे मार्केट में कुछ भी मूवमेंट नहीं हो रही है। हम सबको पता है कि नवंबर जो है वो नर्वस नवंबर हो सकता है, मार्केट को ऊपर जाने में काफी टाइम हो सकता है। उसी के साथ साथ it is important कि हम लोग जो क्रिप्टोज परचेज करके बैठे हैं, जिसमें हमने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उसको हम संभाल के रखें एंड उसमें से भी कुछ अर्निंग करें। It is actually that important. ये तो हमने आपको बताया कि आप एप्लीकेशन के थ्रू कैसे स्टेक कर सकते हो। काफी लोग वेब ब्राउजर में स्टेक करते हैं, तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन में, आपको दिखाते हैं कि अगर आप वेब ब्राउजर यूज करते हो तो आप कैसे स्टेक कर सकते हो अपने क्रिप्टोज। तो आप हमारी लैपटॉप की स्क्रीन में देख सकते हो, हम लॉग इन कर चुके हैं binance में एंड यहाँ पे आपको एक ऊपर टैब मिल जाता है ऑफ अर्न। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, Binance earn and simple earn. Simple earn में भी अगर आप जाते हो एंड यहाँ पे आप वेरिफिकेशन ओके करते हो तो यहाँ पे आपको काफी प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं एंड उनका एपीआर आपको सामने मिल जाता है कि कितना उसमें आपको एपीआर मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो हेल्पलाइन में आपको मिलता है 30% एपीआर।
जहाँ पे 120 डेज तक आप फिक्स Staking करते हो, इसी को अगर हम चेंज करें फ्लेक्सिबल में आपको मिलता है 5%। ऐसे ही आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो, है ना, आप स्टेक करके रख सकते हो। यहाँ पे हम बात करें शिबा की, जैसे शिबा हमने आपको दिखाया था 120 डेज में आपको मिलता है 4.29% एंड इसी को अगर आप फ्लेक्सिबल करते हो तो 0.5%। सो यहाँ पे Staking करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आपने एक्सचेंजेस में ही रख रखे हैं अपने cryptocurrency, and it is actually very good for your investment. जहाँ पे आप इन्वेस्ट जो आपने कर रखा है cryptocurrency market में, मार्केट मूवमेंट नहीं कर रही है, आगे जाके मार्केट थोड़ा और नीचे भी आ सकती है। अगर आप ट्रेडिंग नहीं कर रहे हो उन crypto से जो आपने परचेज करके रख रखे, my advice to you is कि उनको आप स्टेक करके रख लो। अब यहाँ पे ये चीज हमेशा याद रखना, because of staking आपने क्रिप्टोज परचेज नहीं करने। काफी लोग ये मिस्टेक करते हैं। काफी लोग क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम बात करें, आप देख सकते हो एक वू करके एक crypto है जो कि हमने इन्वेस्ट नहीं कर रखा, बट काफी लोग अब क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे 120 डेज में उनको रिटर्न मिल रहा है 49.8%, तो वो लोग क्या करेंगे, यार वो परचेज कर लेते हैं, देख लेते हैं, थोड़ा बहुत स्टडी कर लेते हैं उसके बारे में, एंड अगर अच्छा लगता है तो वो वो परचेज करके उसको 120 डेज के लिए स्टेक करके छोड़ देंगे। वो बोलेंगे 49.8% एपीआर मिल रहा है, तो अगर हमने दस हजार रुपए लगाए एंड पूरे साल में उसका रेट चेंज नहीं हुआ तो हमारे पास पंद्रह हजार रुपए आएंगे। ये गलतियां नहीं करनी है, because of the staking reward आपने क्रिप्टोज परचेज नहीं करने, आपने स्टेक करने हैं क्योंकि आपने क्रिप्टोज परचेज करके रख रखा है। दोनों में डिफरेंस है एंड ये डिफरेंस आपको समझना है। एंड यही चीजें जो है गलतियां लोग कर देते हैं, ये होती नहीं है, लोग गलतियां कर देते हैं when they come and see the staking reward. Alpine for example, Alpine मैंने नहीं परचेज कर रखा, but people will come and say यार यहाँ पे एपीआर मिल रहा है थर्टी परसेंट, ठीक ठाक crypto है, ठीक ठाक टोकन है, binance में भी लिस्टेड है, इसको परचेज करके इसको सब्सक्राइब करके छोड़ देते। वो गलतियां नहीं करो आप तो ज्यादा बेटर रहेगा। बट यस, जो आपने क्रिप्टोस परचेज कर रखे हैं, so for example Near protocol हमने परचेज कर रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो 30.49 आपको मिलता है एंड ये सोल्ड आउट नहीं है, 120 डेज के लिए आप उसको स्टेक करके रख सकते हो। 30.49% आपको पूरे साल में मिलता है, which is good, which is not bad. अगर आप फ्लेक्सिबल भी करते हो तो 6% आपको मिलता है, which is again good. USDT जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं, which is playing a major important role in our crypto market, वहां पे हमें मिलता है 8%, which is amazing. जहां पे हम लोग बात कर रहे हैं आगे जाके हम और परचेजेस करेंगे, हम करेंगे डॉलर कॉस्ट एवरेज, वहीं पे हमने यूएसडीटी, बीयूएसडी ये परचेज कर रखे हैं, तो हम उसको फ्लेक्सिबल स्टेक कर देंगे क्योंकि उनकी जरूरत हमें कभी भी पड़ सकती है। फ्लेक्सिबल में आपको 8% एपीआर मिल रहा है, which is amazing. ये चीजें आप लोगों ने समझनी है एंड यही चीजों के अकॉर्डिंगली आपने स्टेक करके रखने हैं अपने क्रिप्टोज। जैसे हमने आपसे बोला crypto परचेज नहीं करने because staking reward ज्यादा है। Staking इसलिए करनी है क्योंकि हमने क्रिप्टोज परचेज कर रखे हैं ना, उसमें हम लॉन्ग टर्म होल्डिंग करके चल रहे हैं। ये चीजें जिस दिन आप समझ गए, जिस दिन आप लोगों ने ये चीजें समझ ली एंड वो चीज एग्जीक्यूट कर ली, एंड प्लानिंग इसमें बहुत जरूरी है। जहां पे आप फ्लेक्सिबल और फिक्स Staking में आप डिफरेंस देखते हो, जहां पे आप देखते हो फ्लेक्सिबल में कम रिटर्न मिल रहा है, फिक्स में ज्यादा रिटर्न मिल रहा है, तो मैं फिक्स कर देता हूं, देखेंगे अगर बीच में बढ़ गया तो हम ब्रेक कर देंगे।
वो चीजें आप लोगों ने पहले से प्लान करनी पड़ेंगी। कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं जिनका बारे में हमें पता है कि आगे जाके इतनी जल्दी वो ऊपर नहीं जाएंगे, तो हम उसको फिक्स Staking करके रखते हैं। कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं जिनको हमें लगता है कि अगले दो तीन महीने में शायद वो बुल रन में आके काफी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं, तो उनको हम फ्लेक्सिबल Staking में करेंगे, क्योंकि हमारा जो मेजर PROFIT होगा वो होगा because of the price rise. वो ये नहीं होगा क्योंकि Staking में ज्यादा रिवॉर्ड मिल रहा है, वो इसलिए होगा क्यों because of the price rise. तो वो चीजें आप लोगों ने भी अंडरस्टैंड करनी है एंड अकॉर्डिंगली परचेजेस करने हैं। विद that said guys, आज है Diwali and I wish you and all your family members a very happy and prosperous Diwali. Thank you so much for watching our channel. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.